सिद्ध पीठ श्री गंगादास जी की शाला महोत्सव में 745 संत शहीद हुए। वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की रक्षा करते करते उनकी स्मृति में श्री मद भागवत कथा ज्ञान यज्ञ के अवसर पर पूरन बैराठी पीठाधीश्वर स्वामी राम सेवक दास जी महाराज के पावन सानिध्य में श्री मद भागवत कथा श्री 1008 श्री मदन मोहन दास जी महाराज ने प्रभु हमेशा अपने भक्तों के वश में रहते हैं। प्रभु का एक नाम दीन बंधु की कहा गया है। प्रभु के दीन बंधु नाम को सिद्ध करने के किए सुदामा जी के सुंदर चरित का वर्णन किया। श्री महाराज जी ने बताया कि श्री शुकदेव जी ने जितने सम्मान और विश्लेषण के साथ उनका नाम लिया उतना किसी और के लिए नहीं लिया। हम यह कहते कि प्रभु ने सुदामा जी का बहुत सम्मान किया, पर यह सोचना चाहिए कि प्रभु में सुदामा जी के त्याग और समर्पण का सम्मान किया है। आज के जीव के पास सब कुछ होने पर भी उसके अंदर संतुष्टि नहीं है, पर सुदामा जी के घर में खाने को अन्न नहीं, पहनने को वस्त्र नहीं, रहने को छत नहीं, फिर भी उनके भीतर परम संतोष है। पर आज के जीव के भीतर संतोष नहीं है, इसलिए सब कुछ होने पर भी शांति का अनुभव नहीं कर पाता। इसलिए हमें कथा से हमें यह सीखना है कि जीवन में संतोष होना जरूरी है, तभी प्रभु की कृपा होगी। कथा में श्री महाराज जी ने कहा कि हमारा मन बड़ा चंचल है, इस चंचल मन को प्रभु के चरणों में समर्पित कर देना चाहिए। मन को प्रभु चरणों में लगाने के तीन साधन बताए: विश्वास, संबंध और समर्पण। प्रभु के प्रति हमारा संपूर्ण समर्पण होना चाहिए, यही सच्ची भक्ति है। एवं कथा के विश्राम में गुरु की महिमा का वर्णन किया। जीवन में गुरु बहुत ही जरूरी है। गुरु ऐसा होना चाहिए कि जो हमें संसार चक्र से निकलकर परमात्मा से मिला दे। कथा के विश्राम में शुकदेव जी का पूजन किया, गाय और सुंदर भजनों की प्रस्तुति के भक्तों को झूमने पर विवश कर दिया।